हेलो स्टूडेंट्स, तो देखिए आप तक अब अब तक आपने पूरा जो है मैंने आपको डिटेल पढ़ा दिया, लेकिन सीड सीड और फैमिलीज में आपको डायरेक्ट एनसीईआरटी से पढ़ाऊँगी और आपको इसके भी नोट्स बनाने हैं अलॉन्ग विद डायग्राम। फैमिलीज में आपको अलग से स्लाइड्स बना के पढ़ा दूँगी, लेकिन सीड में एग्जैक्टली जैसे एनसीईआरटी पे लिखा है वैसे ही पढ़ाऊँगी। देखिए ध्यान से मेरी बात को सुनते रहिएगा। आपको पॉइंट वाइज ये भी सारा नोट करना है। जैसे द सीड लिखा तो सीड क्या है, पॉइंट वाइज जैसे मैं पॉइंट्स बनाती हूँ उसी तरह से आपको एक एक लाइन का जो है वो एक एक पॉइंट बना देना है। होमवर्क मैं चेक करूंगी, कुछ स्टूडेंट्स ने होमवर्क सबमिट किया है, कुछ स्टूडेंट्स ने अब भी होमवर्क सबमिट नहीं किया है। ठीक है, तो देखिए सीड क्या होता है, आप जानते हैं कि जब ओव्यूल मैच्योर होता है, फर्टिलाइजेशन हो जाती है ओव्यूल की और वो मैच्योर होता है तो एक सीड में मैच्योर होता है। So the ovule after fertilization develops into seeds. लग गया बता, ओव्यूल किस में मैच्योर होता है? सीड में मैच्योर होता है। फ्रूट किससे बनता है? ओवरी की मैच्योरेशन से बनता है। तो a seed is made up of seed coat and embryo. Seed किससे बनता है? सीड कोट और एम्ब्रियो से बनता है। चलिए, आपको याद है मैंने आपको पार्थिनोकार्पिक फ्रूट फ्रूट कहा था। पार्थिनोकार्पिक फ्रूट में क्या फर्टिलाइजेशन होती है? नहीं होती, और इसीलिए उनमें सीड भी नहीं होता है, क्योंकि एक सीड के पास, एक सीड कैसे बनता है? सीड बनता है, seed is made up of a seed coat and an embryo. लेकिन अगर सीड के पास सीड कोट नहीं है, एम्ब्रियो नहीं है, तो सीड कहाँ बनेगा? ओव्यूल कहाँ सीड में कन्वर्ट होगा? फर्टिलाइजेशन नहीं हुई है तो एम्ब्रियो कहाँ बनेगा? तो ओव्यूल आफ्टर फर्टिलाइजेशन डेवलप करते हैं सीड्स में, और एक सीड जो है वो बनता है सीड कोट एंड एम्ब्रियो से। तो एम्ब्रियो जो है is made up of radicle and embryonal axis and one और टू कॉटिलिडन्स। ये भी बात ध्यान में रखनी है, आगे डायग्राम में आप देखेंगे, लेकिन अभी भी याद कर लीजिए कि एम्ब्रियो किससे बना हुआ है। एम्ब्रियो बना है रेडिकल से। रेडिकल से क्या बनता है? क्या पढ़ा आपने कि रेडिकल से क्या बनता है? रूट बनता है। ठीक है, प्लूम्यूले, प्लूम्यूले भी होता है, प्लूम्यूले से शूट बनता है, रेडिकल से रूट बनता है, प्लूम्यूले से शूट बनता है। ठीक, रेडिकल और प्लूम्यूले के बीच में होता है एम्ब्रियोनल एक्सेस, जो दरअसल स्टेम बनता है। ठीक है, एम्ब्रियोनल एक्सेस क्या बनता है?
स्टेम बनता है और उस एम्ब्रियोनल एक्सिस पे होते हैं, या तो एक कॉटिलिडन होगा या तो दो कॉटिलिडन होंगे। जब एक कॉटिलिडन है तो ऐसे सीड्स को कहेंगे हम मोनोकॉट सीड्स। तो आप लिख लेंगे, seeds having one cotyledons are called monocot seed. For example, wheat and maize. And seeds having two cotyledons are called dicotyledon seeds. For example, gram and pea. चने की दाल, मटर की दाल, दालें सब क्या हैं? डाइकॉट्स हैं, ठीक है। और जो वीट है, मेज है, राइस है, बैम्बू है, यहाँ पे आप मोनोकॉट में बैम्बू का एग्जाम्पल भी डाल देंगे। बैम्बू भी क्या है? एक मोनोकॉट है। जितना ग्रासेस जो आते हैं, ग्रास फैमिली जो है वो मोनोकॉट में आती है, ठीक है। चलिए, इतना समझ के आप सीड के बारे में कि सीड जो है वो फर्टिलाइजेशन, ओव्यूल के फर्टिलाइजेशन के बाद बनेगा। सीड जो है वो सीड कोट और एम्ब्रियो होता है उसमें, और एम्ब्रियो जो है वो रेडिकल एम्ब्रियोनल एक्सेस और एक या दो कॉटिलेडन से बना होता है, ठीक है। क्लियर? कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं रहा है, रहना भी नहीं चाहिए, बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए आपको हर बात, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ डाइकोटिलिडनस सीड, एक डाइकोटिलिडनस सीड का स्ट्रक्चर कैसा होता है? The outermost covering of seed, देखिए अब ये आपको मैं पहले, चलिए ये पढ़ ही लीजिए आप, देखिए ये थोड़ा सा इसको नीचे किया जाए, चलो ये पढ़ लो फिर हम यहाँ पे देखेंगे, है ना। The outermost covering of seed is the seed coat, लिख लेंगे इसको। सीड कोट क्या होता है? सीड का सबसे बाहर का कवरिंग कहलाता है seed coat. The outermost covering of seed is the seed coat. क्या हुआ? Outermost covering of seed is the seed coat. अब सीड कोट में दो लेयर्स होती हैं। सीड कोट में कितनी लेयर्स हैं बेटा? दो लेयर्स हैं। एक आउटर टेस्टा जो आउटर इंटेग्यूमेंट से बनती है, ब्रैकेट में लिखेंगे आप। आउटर टेस्टा किससे बना? आउटर इंटेग्यूमेंट से। इनर टेगमेंट जो लेयर है किसका? डाइकॉट सीड का, तो इनर लेयर किससे बना वो? इनर इंटेग्यूमेंट से बना। तो सीड कोट में दो लेयर्स हैं, टेस्टा एंड टेगमेंट। जो आउटर लेयर है टेस्टा वो बनता है आउटर इंटेग्यूमेंट से, जो इनर लेयर है टेगमेंट वो बनता है इनर इंटेग्यूमेंट से, ठीक है। अब हाइलम क्या है? Hilum is a scar on the seed coat through which the developing seeds were attached to the fruit. देखिए हाइलम, एक तो ये लिखा है कि हाइलम एक स्कार सा होता है, आपको एक धब्बा दाग सा दिखाई देता है, जिस पॉइंट से जो फ्रूट हैं वो सीड के साथ अटैच होंगे। अब आप देखिए मटर का दाना जो है वो मटर की वो फली के साथ अटैच होता है, वो फली एक फ्रूट है, ठीक है। अब मटर का दाना जिस पॉइंट से अटैच्ड होगा ना, ठीक, उस पॉइंट को क्या बोलेंगे, वहाँ पे एक दाग सा बना होगा। मटर तुम कोई भी दाल लेते हो तो उस पर थोड़ा सा हाइलम बना होता है, ठीक है। तो हाइलम जो है वो स्कार होता है सीड कोट पे, जो क्या, जो क्या शो करता है कि कौन सी जगह से डेवलपिंग सीड जो है फ्रूट के साथ जुड़ा है। या आप और करके क्या लिखेंगे, मैं चेक करूँगी, और करके भी लिखना है। The point of attachment of ovule and funicle, funicle लिखना है। फ्यूनिकल वो हिस्सा होता है ओव्यूल का जो फ्रूट, जो सीड को जोड़ता है किसके साथ, जो सीड को जोड़ेगा आपका ओवरी के साथ, है ना। तो यहाँ भी हाइलम बोल रहा है कि सीड जो है फ्रूट के साथ अटैच होगा, मतलब सीड जो है वो ओवरी के साथ अटैच होगा, लेकिन सीड अटैच करता है थ्रू हाई, थ्रू फ्यूनिकल। तो मोर अप्रोप्रिएटली अगर हम हाइलम कहते हैं, ट्वेल्थ क्लास में भी आपको हाइलम का डेफिनेशन दिया हुआ है एनसीईआरटी में, तो उसके according hilum is the point of attachment of funicle, F U N I C L E, and ovule. तो ये डेफिनेशन भी आप लिखेंगे कि हाइलम यहाँ पे क्या लिखा है, और दूसरा जो मैंने बताया वो डेफिनेशन भी आप इंक्लूड करेंगे। हाइलम के अबव एक छोटा सा पोर होता है जिसको माइक्रोपाइल कहते हैं, और माइक्रोपाइल का काम होता है वाटर को अंदर लाना, सीड के गैसेस का एक्सचेंज करना। लिख लेंगे माइक्रोपाइल क्या हुआ, above the hilum is a small pore called micropyle. इसके अलावा क्या लिख लेंगे आप, it is the point from which integuments does not cover the embryo sac. ये वो जगह है जहाँ से इंटेग्यूमेंट एम्ब्रियो सैक को कवर नहीं करते हैं, ठीक है। तो हाइलम की अब, अब जैसा जैसा बोल रही हूँ वो, वो और और करके नोट करते जाना है ना। माइक्रोपाइल का फंक्शन भी लिखेंगे साथ में, मैं पहले सुनना है फिर लेक्चर को लिखना है। माइक्रोपाइल का फंक्शन है it allows the gases exchange, ऐसा लिखना, it allows water and gaseous exchange, okay, ठीक है, समझ गए, okay. Within the seed coat is the embryo consisting of an embryonal axis and two cotyledons, ठीक है। सीड कोट के अंदर क्या होता है, एम्ब्रियो होता है। सीड कोट के अंदर क्या होता है, सीड कोट के अंदर एक एम्ब्रियो होता है। सीड कोट के अंदर क्या है बच्चा, एम्ब्रियो है। कोई बात नहीं, आपको ओव्यूल का ही डायग्राम नेक्स्ट लेक्चर में दिखा दूँगी, ताकि अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो वो आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। तो सीड कोट के अंदर होता है एम्ब्रियो। एम्ब्रियो में होंगे एम्ब्रियोनल एक्सिस, एम्ब्रियोनल एक्सिस का जो और दो कॉटिलिडन, देखिए एम्ब्रियोनल एक्सिस पे ही दो कॉटिलिडन्स होते हैं।
दो कॉटिलिडन डाइकॉट के पास होते हैं। कॉटिलिडन के जो नीचे वाला हिस्सा होता है एम्ब्रियोनल एक्सिस का, उसको हाइपोकोटाइल कहते हैं, ठीक है। एम्ब्रियोनल एक्सिस देखिए ये है, ये पूरा कॉटिलिडन है, कॉटिलिडन यहाँ अटैच्ड है, तो ये जो हिस्सा दिखाई दे रहा है ये क्या है, हाइपोकोटाइल। और ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, प्लूम्यूले वाला हिस्सा, ये क्या है, एपिकोटाइल। हाइपोकोटाइल स्टेम में बदलेगा, एपिकोटाइल से आपको रूट शूट पूरा फॉर्म हुआ दिखेगा। एपिकोटाइल का जो टर्मिनेशन है वो होता है प्लीम्यूले के साथ, प्लीम्यूले से शूट बनता है, रेडिकल से रूट बनता है, ठीक है। अब देखिए ये है वो हाइलम, ठीक, हाइलम, और हाइलम के आगे ठीक छोटा सा पोर होगा जिसको माइक्रोपाइल कहेंगे, और ये है सीड कोट। एम्ब्रियोनल एक्सिस क्या होता है, ये आपका पूरा क्या है, एम्ब्रियोनल एक्सिस है, जो अगर कॉटिलिडन से थोड़ा ऊपर है, ये दो कॉटिलिडन है, कॉटिलिडन से थोड़ा सा ऊपर वाला हिस्सा क्या है, प्लूम्यूले, कॉटिली और कॉटिली मतलब हाइपोकोटाइल, एपिकोटाइल, कॉटिलिडन का ऊपर वाला हिस्सा एपिकोटाइल टर्मिनेट करता है प्लूम्यूले में, कॉटिलिडन से नीचे वाला हिस्सा हाइपोकोटाइल टर्मिनेट करता है रेडिकल में, ठीक है। चलिए दो, अब देखिए जब सीड कोट में क्या होता है, एम्ब्रियोनल एक्सिस और दो कॉटिलिडन है। The cotyledons are often fleshy and full of reserve material. तो कॉटिलिडन्स क्या करते हैं, मोटे मोटे होते हैं। दालों के जो खाते हो तुम, दाल का खाते हो, दाल का कॉटिलिडन होता है। कॉटिलिडन फ्लैशी फ्लैशी होता है और बहुत सारा रिजर्व फूड मटेरियल होता है। तो ऐसे प्लांट्स जिनमें दो कॉटिलिडन है वो क्या है, dicots. And the two ends of embryonal axis are present radicle and plumule. जो एम्ब्रियोनल एक्सिस है दो, उसके दो एंड्स पे हमको रेडिकल एंड प्लूम्यूले देखने को मिलता है। एम्ब्रियोनल एक्सिस के दो एंड, एक जो कॉटिलिडन से ऊपर वाला एंड है एपिकोटाइल टर्मिनेट करता है प्लूम्यूले में, दूसरा जो हाइपोकोटाइल है टर्मिनेट करता है रेडिकल में, ठीक है। In some seeds such as castor the endosperm formed as result of double fertilization. Most of the dicots जो हैं वो नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं। चलिए आप ये भी लिख लेंगे, endospermic and non endospermic seed, ठीक है। जैसे आपने प्लूम्यूले खत्म किया तो प्लूम्यूले के आगे आप लिखेंगे एंडोस्पर्मिक सीड और उनको albuminous, A L B U M I N O U S, albuminous seeds भी कहते हैं। तो क्या लिखेंगे आप, एल्ब्यूमिनस और एंडोस्पर्मिक सीड। तो लिख, क्या लिखना है, the seeds which consist of endosperm are called endospermic और एल्ब्यूमिनस सीड्स। फिर लिखना है कि most of all the monocots are endospermic. Most of all monocots क्या हैं, एंडोस्पर्मिक हैं, ठीक है।
एक्सेप्ट ऑर्किड्स, ठीक है, एक्सेप्ट ऑर्किड्स लिखना, ऑर्किड्स में एंडोस्पर्म नहीं होता है। कैस्टर एक डायकॉट, डायकॉट है। अब इतना लिख दिया, उसके बाद लिखिए नॉन एंडोस्पर्मिक सीड, हेडिंग डालना है, लिखना है नॉन एंडोस्पर्मिक सीड और एक्स, ई एक्स हाइफन लगाओ और albuminous seed. Non endospermic seed को एक्स एल्ब्यूमिनस सीड्स भी कहा जाता है। अब इन पे लिखिए the, the seeds which do not have endosperm and uh, their endosperm has been used during the developmental de-, development of embryo. Such seeds are called non-endospermic seed or ex-albuminous seeds. ऐसे सीड्स जिनके पास एंडोस्पर्म नहीं होता है, उनका एंडोस्पर्म एम्ब्रियो की डेवलपमेंट में यूज हो जाता है, उनको कहा जाता है एक्स, उनको क्या कहा जाता है? एंडोस्पर्मिक सीड नहीं, नॉन एंडोस्पर्मिक, क्योंकि उनके पास नहीं बचा है। क्या नहीं बचा है बताइए? उनके पास नहीं बचा है एंडोस्पर्म, ठीक है, तो उनको बोलेंगे हम एक्स एल्ब्यूमिनस सीड और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड, ठीक है, ओके। तो ये हो गया आपका, अ, एंडो और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड पे एग्जांपल क्या लिखेंगे आप? Most of all the dicots are non-endospermic seeds. Most of all the dicots have non-endospermic seed except castor, है ना। और एग्जाम्पल देखिए, आ, क्या लिखा है, in plant such as bean gram pea, bean gram pea क्या है? डाइकॉट्स हैं, ये भी एग्जाम्पल लिख देंगे। नॉन एंडोस्पर्मिक सीड है, एक्सेप्शन क्या लिखेंगे? कैस्टर, ठीक है। अब जिनमें the endosperm is not present in mature seed and such seeds are called non endospermic, और जिनमें है उनको क्या बोलते हैं? एंडोस्पर्मिक सीड, ठीक है। तो चलिए अब हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ मोनोकॉट सीड। क्या पढ़ना है? स्ट्रक्चर ऑफ मोनोकॉट सीड। चलिए इसको बहुत अच्छे से करते हैं हम, ठीक। Generally monocotyledonous seeds are endospermic seed, but some as in orchids are non endospermic seeds. अब अभी अभी तो मैंने बताया आपको कि ये भी आप लिख लेंगे, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ मोनो एंडोस्पर्मिक सीड में ये लाइंस दोबारा लिखनी है ताकि तुम्हें याद हो जाए, ठीक है। जितने भी आपके पास मोनोकॉट्स होते हैं वो एंडोस्पर्मिक हैं, लेकिन ऑर्किड्स नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं। In the seeds of cereals such as maize, the seed coat is membranous and generally fused with the fruit wall. ठीक है, सीड्स में क्या कहा है, देखिए ध्यान से सुनना मेरी बात को। मैंने आपको केरियोप्सिस टाइप का फ्रूट बताया था और कहा था कि उसको नोट डाउन करना कि केरियोप्सिस क्या होते हैं। तो केरियोप्सिस वो फ्रूट होते हैं जो क्या कर सकते हैं, जिनके पास सीड कोट, सीड कोट जो है वो फ्रूट वॉल के साथ ही फ्यूज्ड होता है। सीड कोट किसके साथ फ्यूज होगा? फ्रूट वॉल के साथ ही फ्यूज्ड होगा। ठीक है, क्लियर और not clear ना? ठीक है, फाइन, ओके। तो सीड कोट फ्रूट वॉल के साथ फ्यूज है तो वो होते हैं केरियोप्सिस। और केरियोप्सिस मेज में, व्हीट में और राइस में देखने को मिलता है। तो यहाँ यही बता रहे हैं, in the seeds of cereals such as maize, the seed coat is membranous. याद रखेंगे, सीरियल्स में जो सीड कोट है वो मेम्ब्रेनस होता है और जनरली फ्यूज्ड होता है फ्रूट वॉल के साथ। ब्रैकेट में लिख देना केरियोप्सिस, है ना। तो एंडोस्पर्म जो है वो बहुत बल्कि होता है और स्टोर करता है फूड को। ठीक है, आउटर कवरिंग ऑफ एंडोस्पर्म, देखिए ये है आउटर कवरिंग ऑफ एंडोस्पर्म। देखिए लिखा है ना seed coat and fruit wall एक साथ हैं, पर एंडोस्पर्म ये, ये पूरा एंडोस्पर्म है, नोट नोटेड है यहाँ पे। ठीक है, ये क्या है, पूरा एंडोस्पर्म है। एंडोस्पर्म की ये है आउटर कवरिंग। एंडोस्पर्म का आउटर कवरिंग क्या हो गया? एंडोस्पर्म का आउटर कवरिंग हो जाता है aleurone layer. The outer covering of endosperm separate the embryo by a proteinaceous layer called aleurone layer. ठीक है, ये देखिए, ये पूरा आपका एम्ब्रियो है जो अलग है, एम्ब्रियो अलग है, एम्ब्रियो अलग है बच्चे लोग, और ये एंडोस्पर्म अलग है, एम्ब्रियो अलग है और एंडोस्पर्म अलग है। एंडोस्पर्म को और एम्ब्रियो को अलग किया गया है किसके थ्रू? ये है लेयर एल्यूरोन लेयर। क्या है ये? एल्यूरोन लेयर है। एंडोस्पर्म के बाहर प्रोटीन रिच लेयर होती है। एंडोस्पर्म में स्टार्च होगा, एल्यूरोन में प्रोटीन होगा, और ये है पूरा एम्ब्रियो, ये है पूरा का पूरा एम्ब्रियो। देखिए ये है एंडोस्पर्म, यहाँ एंडोस्पर्म पे क्या होगी, ये एल्यूरोन लेयर होगी और ये एम्ब्रियो। इसको सेक्शन कट करते हैं तो ऐसे दिखता है। एंडोस्पर्म हो गया, ठीक है, एल्यूरोन लेयर हो गया, और ये आपका पूरा एम्ब्रियो हो गया। ये पूरा का पूरा जब सीड बनाएंगे तो स्कूटेलम से लेके कोलियोराइजा तक मार्क करेंगे कि ये क्या है, ये आपके पास एम्ब्रियो है। देखिए, the embryo is small and situated in a groove at one end of endosperm. तो एम्ब्रियो जो है वो छोटा सा होता है, स्मॉल है और एक साइड को पड़ा होगा एंडोस्पर्म के। It consist of a large shield shaped cotyledon. एक ही बड़ा सा शील्ड जैसा कॉटिलिडन होगा। एम्ब्रियो पे एक बड़ा सा लाश, कोई और आवाज आ रही होगी तो प्लीज मुझे माफ करें, बहुत ज़्यादा शोर है यहाँ, आंटियाँ ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती हैं जैसे पता नहीं इनको क्या मिल गया है, ठीक है, मतलब थोड़ा समझते भी नहीं है कि कोई और भी काम कर रहा होगा, ठीक है। तो अगर नहीं आ रही होगी तो बहुत अच्छी बात है, ठीक। तो आपके पास क्या कहा मैंने कि स्कुटेलम जो है, एम्ब्रियो जो है, एम्ब्रियो के बाहर एक लेयर होता है और उस लेयर को कहते हैं हम स्कुटेलम। क्या कहा जाता है उस लेयर को? स्कुटेलम कहा जाता है, ठीक है। स्कुटेलम मोनोकॉट, मोनोकॉट सीड का एक कॉटिलिडन होता है। स्कुटेलम क्या है? कॉटिलिडन है। मोनोकॉट्स में एक ही कॉटिलिडन होता है और मेज में उसको देख क्या कहा जा रहा है? स्कुटेलम कहा जा रहा है, समझ गए। It consist of one large shield shaped cotyledon. Embryo के पास एक शील्ड शेप क्या होगा? कॉटिलिडन होगा, जिसको हम क्या कहेंगे? स्कुटेलम कहेंगे। And short axis with a plumule and radicle. अब एक छोटा सा प्लूम्यूले और रेडिकल के साथ, ये है आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस, शॉर्ट एक्सिस, ठीक है, ये हो गया शॉर्ट एक्सिस, रेडिकल और प्लूम्यूले के साथ, ठीक। The plumule and radicle are enclose in sheath. अब ये हो गया प्लूम्यूले और रेडिकल के बाहर एक शीथ है। प्लूम्यूले के बाहर जो शीथ होता है उसको कोलियोटाइल कहते हैं। कोलियोराइजा के, कोलियोराइजा जो है वो रेडिकल के बाहर वाला शीथ होता है। क्लियर? एक एक बात क्लियर है? ये जब आप डायग्राम देखेंगे तो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए आपको। और अब हमारे नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ फ्लावरिंग हम जानेंगे फ्लोरल फॉर्मूला कैसे लिखते हैं। फ्लावर का हमें सब कुछ पता है, ये मैं आपको स्लाइड वे में करवाऊंगी, ऐसे नहीं करवाऊंगी, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास पूरा सीड यहाँ पे कंप्लीट, और उम्मीद करती हूँ आपको सीड बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया है और कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है। एक बार रिवाइज कर लेंगे कि सीड जो है वो किससे बनता है, एम्ब्रियो होता है उसमें और सीड कोट होता है। सीड कोट के पास दो लेयर्स होती हैं, टेस्टा एंड टेगमेन। टेस्टा जो है वो आउटर सीड, आउटर इंटेगुमेंट से बनता है, टेगमेन जो है वो इनर इंटेगुमेंट से बनता है। एम्ब्रियो में एम्ब्रियोनल एक्सिस होता है, उसमें जो कॉटिलिडन्स होते हैं, कॉटिलिडन से ऊपर वाला हिस्सा जो एम्ब्रियोनल एक्सिस का होगा उसको कहते हैं हम हाँ एपिकोटाइल, और जो एम्ब्रियोनल एक्सिस का कॉटिलिडन के नीचे वाला हिस्सा होता है उसको हम कहते हैं हाइपोकोटाइल। देखिए ये समझ लीजिए कि यहाँ ये कॉटिलिडन है, यहाँ तक क्या है, कॉटिलिडन है, ठीक है। कॉटिलिडन से नीचे वाला हिस्सा क्या होगा, कॉटिलिडन से नीचे वाला हिस्सा क्या रहेगा, स्कूटेलम कॉटिलिडन, ये ये है कॉटिलिडन, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा ये कॉटिलिडन होगा, ठीक। कॉटिलिडन का जो जो ऊपर वाला हिस्सा होगा उसको हम क्या कहेंगे? एपिकोटाइल। जो नीचे वाला हिस्सा होगा उसको हम क्या कहेंगे? हाइपोकोटाइल। हाइपोकोटाइल टर्मिनेट करता है रेडिकल में, एपिकोटाइल टर्मिनेट करता है प्लूम्यूले में, प्लूम्यूले ग्रो करता है शूट में, रेडिकल ग्रो ग्रो करता है रूट में। मोनोकॉट्स में कोलियोटाइल के बाहर, को प्लूम्यूले के बाहर कोलियोटाइल नजर आएगा, रेडिकल के बाहर शीथ होगी कोलियोराइजा। डाइकॉट में ऐसा नहीं होगा, याद रखेंगे। चलिए, thank you.